अगर आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी है आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना। तो इस वीडियो से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। लेकिन एग्जाम क्रैक करने के लिए दो चीजें और बहुत इंपॉर्टेंट है, वो क्या? बोला sir best book and best test series. तो best book and best test series का जो लिंक है हमने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया हुआ है, एक बार जाकर उसको जरूर देखें। तो आज का जो टॉपिक है वो है basically the classification of bearing with respect to types of lubrication. ये जो क्लासिफिकेशन है it is very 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 important. यहां से मैं आप लोगों को बोल सकता हूं कि सर एक से दो क्वेश्चन आप लोगों के आएंगे आएंगे। तो बोले सर किस बियरिंग की आप बात कर रहे हैं, एक बार थोड़ा बताएंगे। तो आप लोगों ने सुना होगा हाइड्रोडायनेमिक एंड हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग, सुने हैं? बोले सर बिल्कुल सुने हैं। तो हाइड्रोस्टैटिक एंड हाइड्रोडायनेमिक जो बियरिंग है वो आप लोगों के इस क्लासिफिकेशन के अंदर आते हैं। तो वैसे तो मैंने आप लोगों को पूरी क्लासिफिकेशन बियरिंग की बता दी है कि how we classify the bearings, ठीक है, लेकिन फिर भी एक बार हम लोग अलग-अलग से वीडियो बना रहे हैं सो that हम लोगों को छोटे-छोटे टॉपिक्स मिल जाए और हम लोग एक बार देख लें। जैसा मैंने आप लोगों को बताया था जब मैंने क्लासिफिकेशन किया था कि डिटेल में मैं आप लोगों को अलग से इसका वीडियो बनाऊंगा, तो ये डिटेल में है कि सर हम लोग कैसे क्लासिफाई करते हैं और किसको हम लोग Thick Film Lubrication Bearing कहते हैं, किसको हम थिन फिल्म कहते हैं और किसको हम जीरो फिल्म लुब्रिकेशन बोलते हैं। ठीक, गॉट इट? तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा सो that आप लोगों का जो बियरिंग का क्लासिफिकेशन है विद रिस्पेक्ट टू लुब्रिकेशन कोई भी आप लोगों का डाउट ना रहे। तो चलिए हम लोग बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं। तो bearing with respect to types of lubrication, तो मैंने यहां पर आप लोगों को तीन टाइप के बेसिकली ये आप लोगों को बताए थे। पहला जो टाइप हम लोगों ने बोला, मैंने वो बोला बेटा आप लोगों को, बोला sir there is a zero film, zero film lubrication, ठीक है। दूसरा हम लोग यहां पर बोल सकते हैं कि बोले sir that mean there is a thin film lubrication, हम बोल सकते हैं इसको क्या, बोले sir there is a thin film lubrication. तो thin film lubrication that means मैं लुब्रिकेशन बियरिंग आप लोग बोल-, लिख सकते हैं, लेकिन that means there is a कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं अगर इसको थोड़ा लिखता हूं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो जीरो फिल्म, थिन फिल्म, और एक और हम लोग यहां पर लिखेंगे थर्ड मेरा बच्चा, बोले सर what, बोले sir it is the thick film, is thick film lubrication, हम इसको बोलेंगे Thick Film Lubrication. अब मैं आप लोगों को बेटा वन बाय वन मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये क्या होती है। अब देखो, सबसे पहले आप लोगों को यह भी पता है कि जो Thick Film Lubrication है also divided into two part. जो Thick Film Lubrication है बोले sir also divided into two part, तो बोले सर वो दो पार्ट कौन कौन से हैं, वो दो पार्ट कौन कौन से हैं, तो मैं आप लोगों को बताऊं, जो पहला पार्ट है उसको आप बोलते हो क्या, बोला sir there is a hydro dynamic, hydrodynamic lubrication, there is a hydrodynamic lubrication. और नेक्स्ट हम लोग बोल देंगे मेरे बच्चे क्या, that mean there is a hydrostatic, क्या बोल देंगे, hydrostatic, hydrostatic lubrication, got it. तो जो Thick Film Lubrication Bearing जो है हमारे वो दो टाइप के होते हैं, एक आपका होता है हाइड्रोडायनेमिक लुब्रिकेशन, एक हमारा होता है हाइड्रोस्टैटिक लुब्रिकेशन। अब मैं आप लोगों को वन बाय वन बताता हूं कि सर किसको हम लोग Thick Film कहेंगे, ठीक है, और किसको हम Thin Film Lubrication कहेंगे और किसको हम जीरो फिल्म लुब्रिकेशन कहेंगे। क्लियर है? ठीक, अब सुनिएगा जरा मेरी बात। जो ये आपका Thick Film, जो जीरो फिल्म लुब्रिकेशन है, is also known as solid lubrication, is also known as solid lubrication bearing, got it? ठीक है, and also known as self lubricated, that means there is a self lubrication या सेल्फ लुब्रिकेटेड बीयरिंग भी हम इसको बोलते हैं। तो जीरो फिल्म का मतलब solid lubrication and that mean there is a self lubrication bearing भी हम इसको बोलते हैं। तो बोला sir what does it mean कि sir what is the meaning of zero lubrication, zero film. तो दैट मींस हम लोग कहेंगे, हम लोगों को पता है कि sir this is the bearing and this is the shaft and there is a sliding contact, that mean there is a sliding contact between them, right. तो जब स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट है तो हम लोगों को पता है कि we wants to reduce the friction so that कि जो पावर लॉस है वो क्या हो हमारे पास कम हो। तो हम लोग क्या करेंगे, for reduce, for reducing the lubrication we have to use that means lubrication. Clear है? तो हम लोगों को क्या करना होता है, लुब्रिकेशन यूज करना होता है। तो that means zero film lubrication के अंदर मैं साफ-साफ यहां पर लिख दूंगा बेटा क्या कि बोले सर सबसे पहला point no lubrication No lubrication is used. Basically बेटा क्या है आप लोगों का, यहां पर लुब्रिकेशन हम लोग कोई यूज नहीं करते हैं। तो जब लुब्रिकेशन ही नहीं है तो ऑब्वियसली बात है इन दोनों के बीच में कोई फिल्म होगी लुब्रिकेशन की? बोला सर नहीं। That's why that mean there is these are known as zero film lubrication. Clear है? अब हम बात करते हैं, बोला सर जब लुब्रिकेशन आप लोग यूज, लुब्रिकेंट आप यूज ही नहीं कर रहे हैं तो दैट मीन्स हमारा तो फ्रिक्शन लॉस होगा, आपने बताया। और सर फ्रिक्शन अगर लॉस होगा तो हमारे पास पावर लॉस भी होगा। बोला सर बिल्कुल। तो बोला सर दैट मीन्स यहां पर हम लोग क्या करें, हम लोग यहां पर दैट मीन्स फ्रिक्शन को कैसे लॉस, कैसे दैट मीन्स लॉस होने से, पावर को कैसे लॉस होने से बचाएंगे? तो बेसिकली बेटा यहां पर जो आपका मटेरियल होता है, यहां पर जो आपका मटेरियल है, या दैट मीन्स हम लोग कहते हैं कि जो मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट है, तो यहां पर metal is behave as a lubrication, lubricant. ठीक है, तो यहां पर हम लिख सकते हैं कि हमारे पास क्या होगा कि बोला सर द मेटल, इसको थोड़ा सा नीचे करते हैं सो दैट मुझे दो तीन जो भी रिक्वायरमेंट जो है लिखने की वो मेरी यहां पर फुलफिल हो जाएंगे, सो दैट क्लियर है? बोला सर हाँ ठीक है। चलो तो मैं अब यहां पर क्या बोल रहा हूं कि बोले सर यहां पर हम लिखेंगे कि metal is, metal is behave as lubricant. That means जो मेटल है, यानी ऑब्वियसली बात है आप लोग क्या कर रहे हैं, बियरिंग और बियरिंग और शाफ्ट के जो दो मेटल है वो क्या करते हैं, दोनों मेटल दैट मींस कैसे काम करते हैं, बोले सर लुब्रिकेंट की तरह बिहेव करते हैं। गॉट इट? बोले सर हाँ। अब आगे सुनिएगा, तो बोले सर ऐसे कौन से दैट मींस, अ, लुब्रिकेंट आप हमें बता सकते, ऐसे कौन से हमारे दैट मींस जो, अ, क्या बोलते हैं, अ, मेटल्स हैं जो काम करते हैं। तो बेसिकली बेटा हम लोग क्या कहेंगे, बोले sir that means there is a graphite. कौन से? बोले सर ग्रेफाइट हो गया आपका। दैट मीन्स हम लोग कह सकते हैं टेफ्लॉन हो गया आपका, ठीक है। और एक आप कह सकते हैं बोले सर कास्ट आयरन। कौन सा भैया? बोले sir that mean there is a cast iron. तो cast iron, Teflon and graphite, that means ये मेटल हैं जो क्या करते हैं, लुब्रिकेंट की तरह बिहेव करते हैं। एक और बात क्लियर है? तो बोले सर ऐसे दैट मींस कहां पर यूज करते हैं ये, ये जब लुब्रिकेशन, जब, अ, लुब्रिकेंट यूज ही नहीं कर रहे तो ये कहीं पर यूज करते हैं आप लोग? बिल्कुल बेटा, इसको हम लोग यूज करते हैं क्या, बोले sir used in, used in food processing unit, uh, uh, industries, food processing industries मेरे बच्चा, ठीक है, कोई पूछ लेगी सर ऐसा कुछ नहीं होता तो कहां पर यूज किया जाता है, तो ऑब्वियसली बात है आप लोगों ने कई बार, जैसे कई बार जाना जहां पर बिस्किट वगैरह बनाते हैं, ये तो जैसे छोटी बेकरी होती है, बेकरी आप लोगों को कहीं भी छोटे से शहर में मिल जाती है, तो वहां पर वो क्या करते हैं, दैट मीन जब वो मिक्स करते हैं बिस्किट के जैसे जो घोल बनाते हैं व्हाटएवर, तो वो आपने देखा होगा वहां पर भी बियरिंग्स होते हैं। ठीक है, तो वो बियरिंग क्या है, वहां पर वो कास्ट आयरन, टेफ्लॉन या ग्रेफाइट के, दैट मीन ओ, मतलब ग्रेफाइट का तो नहीं होता, वो मुझे एक्चुअली नहीं पता किस मटेरियल का होता है, तो दैट मीन अगर वहां पर अगर लुब्रिकेंट यूज करोगे तो वो सारा वेस्ट कर देगा, तो दैट्स वाई हम लोग इसको कहाँ यूज करते हैं, बोले सर जीरो फिल्म लुब्रिकेशन को हम लोग फूड इंडस्ट्री में यूज करते हैं। क्लियर है? अब आइएगा जरा, अब यहां पर बात करते हैं बोला सर Thick And Thin Film Lubrication, और बोला sir that mean there is a thick film lubrication. इसका मतलब मैं कहना चाहूंगा सर इन दोनों इन बियरिंग के अंदर हम लोग लुब्रिकेशन यूज करते हैं। क्लियर है? So that means there is a lubricant between the shaft and bearing. There is a lubricant between the shaft and bearing. Clear है? अब सुनिएगा, तो नाम से ही आप तो आई थिंक आप लोगों को पता चल रहा होगा, यहां पर नाम से ही आई थिंक आप लोगों को दिख रहा होगा। बोले सर क्या कह रहा है ये, क्या कह रहा है? बोले sir there is a thin film, तो जिसके अंदर दैट मीन्स क्या है, बोले सर थिन फिल्म है लुब्रिकेशन की बियरिंग और शाफ्ट के बीच में, उनको हम बोलेंगे that means there is a thin film lubrication. और जहां पर दैट मीन्स क्या है, बोले सर Thick फिल्म, एक मोटे फिल्म है दोनों के बीच में, तो बोले सर हम लोग क्या कहेंगे, बोले sir there is a thick film lubrication. Clear है? अब मैं आपको सब एक एग्जांपल बता के दिखाता हूं सो दैट आप लोगों को क्लियर होगा। देखो बेटा, यहां पर हम लोग दैट मीन्स <clears throat> कुछ बनाते हैं सो दैट दोनों ही चीजें आप लोगों को क्लियर हो जाएंगी, या हम लोग बना लेते हैं यार, ठीक है, इसको रब करो, ठीक है। देखो वो कलर पता नहीं आपको दैट मीन्स दिखाई देता या नहीं दिखाई देता, ठीक है। और यहीं से ईच एंड एवरीथिंग आप लोगों को समझ में आएगा। ये जो डायग्राम मैं आप लोगों के सामने बना रहा हूं, इस डायग्राम को बेटा बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा, सो दैट जब हाइड्रोस्टैटिक और हाइड्रोस्टैटिक और हम लोग क्या कहेंगे, जब हाइड्रोस्टैटिक और हाइड्रोडायनेमिक हम लोगों को जब पढ़ना होगा, मैं क्या कह रहा हूं बेटा, जब हाइड्रोस्टैटिक और हाइड्रोडायनेमिक हम लोगों को जब पढ़ना होगा तब हम लोग क्या करेंगे, तब ये चीज आप, ये डायग्राम दैट मींस आप लोगों को बहुत हेल्प करेगा हाइड्रोस्टैटिक और हाइड्रोडायनेमिक को समझने में, राइट। तो ये ध्यान रखिएगा। गॉट इट ना? गॉट इट? बोले सर हाँ, चलिए ठीक है, ये देखो, <clears throat> ठीक है, राइट, अब देख सकते हैं आप लोगों के सामने मैंने दो डायग्राम बनाए। ये हम लोग बोल देते हैं कि suppose that that mean there is a load. ये क्या है? बोले सर लोड है जो हमारे, जो हम बियर कर रहे हैं। ये आपका क्या हो जाएगा? बोले sir this is my bearing, ठीक है। वो आप नीचे भी बना सकते हैं, ऊपर भी बना सकते हैं, व्हाटएवर, कुछ भी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा एक थोड़ा सा यहाँ से फील आप लोगों को आ जाएगी कि बोले गुरुदेव अगर हम नीचे बियरिंग बना रहे हैं और ऊपर से दैट मीन्स लोड लगा रहे हैं तो लगता है कि हाँ सर दैट मीन्स वो क्या कर रहा है, उसको बियर कर रहा है, ठीक है, वो उसको बियर कर रहा है। क्लियर है? अब देखो ये आपका लोड है, ये आपका बियरिंग है, ये आपका लोड है, ये आपका बियरिंग है। ऑब्वियसली बात है बियरिंग इज स्टेशनरी ना, ऑब्वियसली बात है, बोला सर बियरिंग इज स्टेशनरी। तो मैंने क्या बोला आप लोगों को, बोला सर इन दोनों के बीच में हमारे पास क्या होगा, इन दोनों के बीच में हमारे पास क्या होगा, बोला sir there is a lubricant. इन दोनों के बीच में मेरे पास क्या होगा, बोला sir there is a lubricant. यहां पर भी ऑब्वियसली बात है लुब्रिकेंट होगा, यहां पर भी बोला sir that mean there is a lubricant होगा। तो ये जो येलो येलो मैंने आपको दिखाया है ये आपका क्या है, बोला सर मेरा लुब्रिकेंट है, ये मेरा क्या है, लुब्रिकेंट है। क्लियर है? तो ये यहां से आप बोल सकते हैं, बोला sir that mean there is a lubricant. ये मेरा क्या हो गया, येलो, बोला sir that is a lubricant, और यहां भी हम लगा देंगे बोला sir there is a lubricant. Clear है? अब सुनिएगा जरा, आप लोगों को दैट मींस यहां पर आपको दिख रहा है कि बोला सर यहां पर अगर इसको मैं इसको कंपेयर करूं तो ये मैं बोलूंगा बेटा ये हमारा क्या होता है, बोला sir this is a thin film lubrication. इसको हम बोलेंगे, बोला sir there is a thin film lubrication. अब कई लोग बोलेंगे सर थिन फिल्म क्यों बोल रहे हो, अभी मैं आप लोगों को बताता हूं। यहां पर हम इसको बोलेंगे, बोला sir it is the thick film lubrication, इसको हम बोलेंगे it is the thin film, thick film lubrication. तो नाम से ही दैट मींस आप लोगों को थोड़ा सा फील हो रहा होगा कि बोले सर ये कह रहा है थिक फिल्म और ये कह रहा है, ये कह रहा है थिन, सॉरी ये ये कह रहा है थिन और यहां थिक। तो दैट मींस इन दोनों के बीच में आप लोग देख रहे होगे कि बोला सर एक मोटी परत है किसकी, लुब्रिकेंट की। इनके बीच में क्या है, बोला सर एक मोटी परत है लुब्रिकेंट की। बोला सर इसके बीच में क्या है, एक पतली परत है किसकी, लुब्रिकेंट की। क्लियर है? बोला सर गैप तो उतना ही दिखाई दे रहा है, ये जो आपने बनाया है ये गैप तो उतना ही दिखाई दे रहा है, तो आप ऐसे कैसे कह सकते हो कि ये मोटी परत है और ये पतली परत है? बोला हाँ कह सकता हूँ। जैसे आपको दिख रहा होगा, अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि सर ये क्या है, लोड है, ये आपके लोड हो गया और ये आपका बीयर हो गया। सपोज दैट हम लोग कह दें कि sir this is my shaft, आप कह दो कि sir this is your shaft. आपने क्या किया, शाफ्ट और बियरिंग को आपने कांटेक्ट में किया हुआ है और आप क्या गए, उसके माइक्रो लेवल पर चले गए। जब माइक्रो लेवल पर चले गए तो हम लोगों को वहाँ पर क्या दिखा, कुछ ऐसे से, दैट मींस वहाँ पर पार्ट दिखे, <coughs> पार्ट दिखे, ठीक है। तो आप लोग मुझे बताओ कि शाफ्ट और बियरिंग, शाफ्ट और बियरिंग के बीच में that mean there is there, there is any metal to metal contact, there is a any metal to metal contact, यहाँ पर कोई मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट है? बोले sir there is a no metal to metal contact. Clear? मैं अभी और कुछ नहीं कर रहा, there is a no metal to metal contact. Clear है? अब यहाँ पर आप मुझे बताओ, यहाँ पर आप लोग के माइक्रो लेवल पर गए और आपने देखा कि बोले sir there is a metal to metal contact. अगर मैं थिन फिल्म की बात कर रहा हूँ तो सर यहाँ पर कोई मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट है? बताइए जरा, बताइए जरा। बोले sir definitely that mean there is a definitely, बोले सर क्या डेफिनेटली, बोले सर देयर इज अ क्या, बोले sir there is a partial metal to metal contact. मैं नहीं कहूँगा कि that means completely metal to metal contact है, completely metal to metal contact. Micro level पर गए जब हम लोगों ने देखा that mean there is a partial metal to metal contact. तो बेटा partial metal to metal contact कब होगा आपको पता है। सपोज दैट मैंने ये लिया, अगर मैं इसके बीच में एक मोटी फिल्म बना दूँ तो दैट मींस वो एक दूसरे से मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट करेगा नहीं। लेकिन हम लोग क्या करें, एक पतली लेयर इसके बीच में लुब्रिकेंट की बनाए तो मैं नहीं कहूँगा पूरा कॉन्टैक्ट करेगा, लेकिन सम सम पोर्शन कहीं कहीं पर वो कॉन्टैक्ट, कहीं कहीं पर मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट हो सकता है। तो बोला हाँ। तो बोला sir metal to metal contact possible कहाँ पर है? बोला sir only thin film lubrication के अंदर है। तो हम लोग क्या कहें, ये भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है, that mean there is a no metal to metal contact. तो आप ऐसे भी कह सकते हो कि सर Thick फिल्म, मोटे फिल्म है, तो हम लोग कह देंगे कि बोला सर यहाँ पर लिख सकते हैं आप क्या कि बोला sir metal to metal contact is avoided, avoided always. That means हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर, that means there is a no metal to metal contact, यहाँ पर कोई भी मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट नहीं होगा। और जब भी हम लोग Thick फिल्म यूज करते हैं वहाँ पर there is a no metal to metal contact always. लेकिन but in thin film there is a, there is a partial, partial metal to metal contact, there is a partial metal to metal contact. यहां पर क्या है? बोले sir partial metal to metal contact है। तो अब इसी बात है कह देंगे थिन फिल्म। समझ गए थिन फिल्म किसको कहेंगे? Thin Film Lubrication उसको कहेंगे जहां पर partial metal to metal contact होगा, उसको हम बोलेंगे थिन फिल्म। जहां पर कोई भी मेटल कॉन्टैक्ट नहीं होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे? बोले sir there is a thick film. Clear है? अब बोला सर छोटा सा आपसे एक विनम्र निवेदन है। क्या? मैंने बोला बेटा बोल। बोले सर आप Thin Film Lubrication का कहीं पर हम लोगों को एग्जाम्पल बता सकते हैं? कहीं पर हम लोगों को एक एग्जाम्पल बता सकते हैं? मैंने बेटा बिल्कुल मैं बता सकता हूं। आप लोगों ने चलो बाकी सारी चीजें छोड़ो, दुकान, दुकान देखी है और नहीं दुकान देखी है, दुकान के जब दुकान हम, अ, that means क्या लगा होता है वहां एक शटर लगा होता है, शटर लगा, तो शटर, शटर जब लगा होता है तो आप लोगों ने देखा होगा ऐसी एक क्लिप बनी होती है, उसके बीच में शटर क्या करता है, अप एंड डाउन करता है, करता है ना। तो शटर और शटर और वो जो क्लिप बनी है उसके बीच में कैसा कॉन्टैक्ट होता है? बोले sir there is a no, पूरा मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट नहीं है, there is a partial metal to metal contact. तो हम लोग कहेंगे सर एग्जांपल की मैं यहां पर बात करूं तो शटर, शटर और आ जाओ शॉप के शटर हो गए, और हम लोग कह देंगे बेटा हमारे घर के जो डोर हिंजेस होते हैं, याद करो जो आप दरवाजे जिस पे आपके हुक पर लटके होते हैं उनमें भी क्या है? बोले सर डोर हिंजेस जो है वो भी क्या है? बोले सर थिन फिल्म होता है। अरे और देखो बेटा जो आपकी मशीन टूल है, जो आपकी स्लाइड करती है मशीन टूल, यानी लेथ जो है slides of machine tool, that mean जो आपकी मशीन स्लाइड, जो आपकी लेथ है जो क्या करती है, स्लाइड करती है, tail stroke, tail stroke, head stroke, that mean slide करती है ना, तो उसके बीच में जो दैट मींस लुब्रिके वो जो फिल्म बनी है वो कैसी है? बोले sir it is the thin film lubrication. Clear है? क्लियर है? अब कहोगे सर वो तो दैट मींस बियरिंग तो रोटेट करता है, मैंने आपको क्या बताया था, sliding contact bearing are of two type, एक आपका स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग और एक आप, एक आपका rolling contact bearing. Sliding contact bearing आपके दो टाइप के होते हैं, एक आपका स्लीव बियरिंग और एक आपका स्लिपर और गाइड बियरिंग। स्लीव बियरिंग आप किसको बोलते हैं? जिसके अंदर एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट कैसा हो, यानी स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट कैसा हो, इन सर्कुलर मोशन में हो। और बोला सर जहां पर स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट लाइन, लाइन जब एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट जो स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट वो कैसा हो, लाइन में हो, तो वो क्या होता है, slipper guide bearing. That means वो कैसा है, शटर वाला देख लो, डोर हिंजेस वाला देख लो, और that means there is slides of machine tool देख लो, कैसा है, बोले सर लाइन वाला है, तो है भी तो वो बियरिंग ही ना भाई।
आपका जो चक है उसको घुमाते रहते हो, दैट मीन्स वो क्या करता है, सॉरी चक नहीं, दैट मीन्स जो भी स्लाइड्स बोलते हैं हम लोग, टूल पोस्ट जो होता है हमारा, टूल पोस्ट को इधर उधर लेके जाते हो तो वो क्या है, और नीचे वाला क्या है फिक्स, नीचे वाला फिक्स, ये क्या करता रहता है, मूव करता रहता है। क्लियर है? तो ये एग्जांपल हो जाएगा, that means there is a thin film lubrication का। क्लियर है? एग्जांपल पूछे तो आप यहां पर बता सकते हैं। गॉट इट? चलें आगे, चलिए बेटा नेक्स्ट पर हम आते हैं। बोले sir there is a thick film lubrication, there is a, अब तो Thick Film Lubrication के अंदर आपका क्या आ जाएगा, बोले sir there is a metal to metal contact avoided always. तो हम लोग क्या करेंगे, मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट को हम लोग अवॉइड करते हैं। यहां पर कोई भी मेटल मेटल कॉन्टैक्ट नहीं होता, because that mean there is a thick film, a thick film of lubricant is always present. Is always present. ठीक है, तो सो दैट जब Thick Film Lubrication की है तो दैट मींस क्या होगा, बोला sir there is a no metal to metal contact. तो बेटा इस चीज को आप याद रखिएगा कि sir that means Thick Film Lubrication के अंदर कोई भी मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट नहीं होता है, लेकिन दैट मींस हम लोग क्या करेंगे, पर, अ, Thin Film Lubrication के अंदर क्या होता है, बोला sir there is a metal to metal contact. Arrangement मैंने आप लोगों को दिखाया कि बोला सर इस तरीके का आप लोगों के पास क्या होगा, बोला सर अरेंजमेंट होता है। गॉट इट मेरे बच्चे, गॉट इट? बोले सर हाँ ठीक है। तो यहां पर साफ साफ दिखाई दे रहा है कि बोले sir there is a, uh, no metal to metal contact, there is a metal to metal contact. Clear? अब सुनिए मेरी बात। अब बोला सर हम लोगों को आगे पढ़ना है, बोला क्या, बोला सर हाइड्रोस्टैटिक और हाइड्रोडायनेमिक। क्लियर है? तो ये दोनों ही किसके पार्ट हैं, बोला सर हाइड्रोडायनेमिक और हाइड्रोस्टैटिक के पार्ट हैं। अब सुनिए जरा आप एक बात, बोला सर मैं यहां पर देखूं कि बोला sir in thick film there is a no metal to metal contact. बोले सर हाँ, यहां पर क्या है, बोला सर एक लेयर है जो इन दोनों के बीच में बनी है। तो बोला सर मुझे एक चीज समझ में आती है, मैं दैट मीन्स एक इंसान हूं तो मुझे थोड़ी एक चीज समझ में आती है क्या कि बोला सर मैं अगर जैसे कोई भी ये है मेरा हैंड है, मेरा हैंड इसको क्या कर रहा है, सपोर्ट कर रहा है, तो मैं कहना चाहूंगा बोला sir there is a metal to metal contact. और बोला sir metal to metal contact है तभी तो वो सपोर्ट कर रहा है। और बोला सर अगर इसके बीच में there is a no metal to metal contact तो इसको सपोर्ट करेगा, क्योंकि हाथ छोड़ो ये नीचे गिर जाएगा। तो बोला सर यहां पर कोई भी मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट नहीं है, लेकिन ऑब्वियस सी बात है जब शाफ्ट लोड नीचे आ रहा है तो ऑब्वियस सी बात है there is a some pressure, pressure is coming from the bearing in upward direction ना।
भाई ऊपर से लोड आ रहा है तो that mean there is equal and opposite force, bearing भी कुछ लगा रहा होगा ना। बोले सर बिल्कुल लगा रहा होगा, लेकिन सर यहाँ तो मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट है। तो बोले सर कैसे एक लुब्रिकेशन, कैसे एक लुब्रिकेंट दैट मींस इसने इतने लोड को बियर कर लेता है, कैसे एक लुब्रिकेंट दैट मींस एक लोड को बियर कर लेता है। यही चीज, यही कहानी आप लोगों को नेक्स्ट पार्ट में आपको मैं बताऊँगा कि सर एक बियरिंग जो है एक प्रेशर लगाता है, वो प्रेशर दैट मींस कैसे लगता है, क्या है, किस पार्ट से दिखाया जाता है, कितना प्रेशर होगा, कैसे हम उस प्रेशर को बिल्ड करते हैं, ईच एंड एवरी इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। तो नेक्स्ट, अब मैं चाहता तो मैं वीडियो, बड़ा वीडियो बना सकता था, लेकिन that mean there is a no, क्योंकि ये वीडियो बड़ा हो जाता सो दैट आप लोगों को लगता है कि सर ने क्या किया। तो हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो जो मैं बनाऊँगा वो मैं आप लोगों को बनाऊँगा एक हाइड्रोडायनेमिक लुब्रिकेशन के नाम से। तो उसके अंदर हम सिर्फ हाइड्रोडायनेमिक लुब्रिकेशन देखेंगे और हाइड्रोस्टैटिक लुब्रिकेशन देखेंगे, दोनों बियरिंग हम लोग देखेंगे सो दैट उनके बीच में डिफरेंस देखेंगे, थोड़ा सा बड़ा बनाएँगे सो दैट आप लोगों को अच्छा लगे। तो हाइड्रोडायनेमिक या ऐसा कर लेंगे कि एक बार हाइड्रोडायनेमिक पढ़ा दिया, एक बार हाइड्रोस्टैटिक बता दिया, उसी के उन, अ, उसी दैट मींस हाइड्रोस्टैटिक के बीच में आपको डिफरेंस बता दिया। क्लियर है? तो वहाँ पर हम लोग देख लेंगे या देख लेंगे कि इससे ज्यादा बड़ा वीडियो ना हो तो एक में ही मैं तीनों चीजें कवर कर लूँगा। गॉट इट? तो होप सो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि sir that mean there is a hydrodynamic, अ, जो हम लोग क्लासिफिकेशन करते हैं बियरिंग की with respect to that means lubrication क्या होता है, कहां उनके यूज किए जाते हैं, क्या उनके एग्जाम्पल हैं। क्लियर है? आई होप आपका टॉपिक पूरा क्लियर हुआ होगा। तो thanks for watching video till the end. तो अगर वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फॉर लेटेस्ट अपडेट आप लोगों के लिए हमने एक टेलीग्राम चैनल बनाया है जिसका लिंक फर्स्ट कमेंट और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको भी जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। और हां, best book and best test series for SSC JE का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको भी देखना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में।